नमस्कार, ShreeDevi Classes YouTube चैनल पर एक बार फिर आपका स्वागत है। हमारी प्लेलिस्ट power system और competition के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की सीरीज में आज विषय transmission और distribution में overhead Line Insulator के बारे में कुछ प्रश्नों को समझते हैं और जानते हैं कि कितने प्रकार के overhead insulator हम इस्तेमाल करते हैं, string efficiency क्या है और उसे किस तरह से इंप्रूव किया जाता है। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। Overhead Line में conductor और पोल के बीच में insulator से रिलेटेड एक प्रश्न के साथ शुरुआत करते हैं। अगर किसी लाइन में conductor डेड एंड पे हो या हमारी transmission line की डायरेक्शन में एक चेंज आने वाला हो तो हम जो insulator यूज करते हैं उन्हें हम यहाँ ऑप्शन सी देखिए strain insulator कहते हैं। strain insulator इस तरह की डिस्क हैं जिन्हें हम हॉरिजॉन्टल एक्सिस के साथ इस्तेमाल करते हैं और इनकी डिजाइन इस तरह से की जाती है कि वो बहुत ज्यादा टेंसाइल स्ट्रेंथ पे भी अपनी इंसुलेटिंग प्रॉपर्टीज को मेंटेन रखती हैं। अगर इस conductor की टेंसाइल फोर्सेस बहुत ज्यादा हो तो हम एक से ज्यादा ऐसी insulation की स्ट्रिंग्स को strain insulator के बतौर पैरेलल में भी इस्तेमाल करते हैं। यहाँ ऑप्शन में दिए गए दूसरे insulator के बारे में भी जानकारी ले लेते हैं। जो pin टाइप insulator है, यहाँ ग्रीन हाईलाइट में हमने दिखाया है, वो एक मेटेलिक pin के साथ टावर पे कनेक्ट हो जाता है और उसके ऊपर सीमेंटेड ग्लास या पोर्सेलिन के insulator के ऊपर इस ग्रूव में conductor रखकर हम टावर और conductor के बीच में insulation सेपरेशन रख सकते हैं। एक सिंगल पीस में pin insulator 415 वोल्ट या 11 केवी के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन 33 केवी पे जब हम pin insulator इस्तेमाल करते हैं तो उन्हें मल्टी पीस बनाकर बीच में सीमेंट से जॉइंट कर लेते हैं ताकि pin की मैकेनिकल डिजाइन ठीक से बनाई जा सके। Pin insulator के 33 केवी से हायर वोल्टेजेस पे फिजिकल साइज इतने बड़े हो जाते हैं कि इन्हें हम टेक्निकल और इकोनॉमिक कारणों से इस्तेमाल 33 केवी से ऊपर की लाइनों पे नहीं करते हैं। जो हमारी हायर voltage की लाइन है 132 केवी, 220 केवी, 400 केवी, 765 केवी, उसमें हम टावर पे डिस्क insulator की मल्टीपल नंबर्स में एक स्ट्रिंग को सस्पेंड करके conductor को नीचे की तरफ टावर से नीचे रखते हैं। इस तरह के कॉन्फ़िगरेशन से हमें लाइन के ऊपर जो अर्थ वायर है उससे लाइटनिंग प्रोटेक्शन भी मिल जाता है। तो इस तरह के insulation को हम suspension insulator बोलते हैं। जो एलटी सेकेंडरी distribution है उसमें हम एक शेकल टाइप insulator का भी इस्तेमाल करते हैं, जिसे किसी सपोर्ट पे डी क्लैंप के साथ बीच में लगाया जाता है और conductor इस ग्लास शेकल insulator के साथ जिसके बीच में होल है और वो डी क्लैंप के साथ फिक्स हो गया, उसके ऊपर जब इस तरह से लगाया जाता है तो conductor और सपोर्ट के साथ ये जो शेकल है वो एक insulation का काम करती है। प्रश्न है कि एक 400 केवी AC की overhead extra high voltage transmission line में टावर के सपोर्ट और conductor के बीच में ये जो suspension insulator की डिस्क लगी हुई हैं इनकी संख्या किस परास में होगी? तो एक डिस्क की ये जो फिजिकल डायमेंशन है वो उसकी voltage विदस्टैंड कैपेसिटी बताती है। मटेरियल में होमोजेनिटी मेंटेन करने के लिए एक लिमिट से ज्यादा डायमेंशंस की या थिकनेस की डिस्क बनाना टेक्निकली पॉसिबल नहीं रहता, तो हम जो डिस्क बनाते हैं वो आमतौर पे 20 से 30 किलो वोल्ट से ज्यादा voltage विदस्टैंड नहीं कर पाती हैं। जब हमें ज्यादा voltage के लिए insulation बनाना होता है तो हम ऐसी डिस्क को मैकेनिकली एक दूसरे से मेटेलिक जॉइंट से जॉइंट करते हुए और मेटल और पोर्सेलिन insulation के बीच में स्पेशल सीमेंट्स का इस्तेमाल करके हम एक स्ट्रिंग बना लेते हैं जिसमें बहुत सारे नंबर्स में डिस्क रिक्वायर्ड insulation प्रोवाइड कर देती है। आमतौर पे हम एक 132 केवी की transmission line के insulation के लिए 11 डिस्क की एक स्ट्रिंग इस्तेमाल करते हैं, जबकि यही डिस्क थोड़ी डिजाइन इंप्रूव करके 220 केवी के सिस्टम्स के लिए नॉर्मली 16 नंबर की डिस्क insulator का इस्तेमाल किया जाता है। 400 केवी के लिए हम 25 डिस्क का इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ 400 केवी लाइन के लिए हमें ये जो ऑप्शन बी दिया हुआ है कि हमारे नंबर ऑफ डिस्क insulators हैं एक 400 केवी लाइन के स्ट्रिंग में, वो 22 से 27 की रेंज के बीच में 25 के आसपास हो सकते हैं। जबकि जो हमारी सबसे हाईएस्ट voltage है 765 केवी, उसमें हम दो पैरेलल में 47 डिस्क की स्ट्रिंग्स इस्तेमाल करते हैं। प्रश्न है कि एक suspension insulator में बहुत सारी डिस्क जब एक स्ट्रिंग के रूप पे लगी हुई है तो स्ट्रिंग की अगर 100% एफिशिएंसी है तो उसके क्या मायने हैं। जब हम टावर के साथ क्रॉस आर्म्स पे suspension स्ट्रिंग्स लगाते हैं तो डिस्क के बीच के ये जो मेटेलिक कॉन्टैक्ट्स हैं वो टावर के साथ यहाँ शंट कैपेसिटर्स बनाते हैं और उन शंट कैपेसिटर का जो लीकेज करंट conductor से टावर के बीच में फ्लो करता है वो नीचे की conductor के बिल्कुल पास स्ट्रिंग में सबसे नीचे वाली डिस्को में लीकेज करंट के मैग्नीट्यूड को ऊपर वाली डिस्क के comparison में ज्यादा रखता है। ऐसी स्थिति में इन नीचे की डिस्क पे voltage ज्यादा आती है और जो सबसे नीचे की डिस्क पे जो voltage आती है उसे अगर हम नंबर ऑफ डिस्क से मल्टीप्लाई करें तो ये वास्तव में सारी स्ट्रिंग की voltage विदस्टैंड की कैपेसिटी थी, पर असल में क्योंकि ऊपर की डिस्क पे कम voltage आई है, उनका अंडर यूटिलाइजेशन है, तो टोटल स्ट्रिंग की voltage कम है और इस अनुपात को हम string efficiency कहते हैं। अगर string efficiency 100% है तो इसका तात्पर्य है कि ऐसे किसी लीकेज करंट को हम कंपनसेट या नेग्लेक्ट कर रहे हैं और सारी डिस्क पे voltage बराबर आ रही है। यहाँ ऑप्शन सी हमारी राइट चॉइस हो गई है। 100% string efficiency के मायने हैं कि सभी insulator डिस्क पे बराबर बराबर पोटेंशियल आ रहा है। प्रश्न है कि एक suspension insulator की स्ट्रिंग में string efficiency किन पैरामीटर पे डिपेंड करती है। तो हमने जाना कि जो suspension insulator के मेटेलिक कॉन्टैक्ट्स हैं और टावर है उसके बीच में ये जो शंट कैपेसिटर बनते हैं, इनमें जाने वाला लीकेज करंट ऊपर के डिस्क insulator के लीकेज करंट के साथ ऐड होकर नीचे के डिस्क insulator के करंट को, जैसे यहाँ I2 कैपिटल I1 और स्मॉल I1 का सम हो गया, तो नीचे की डिस्क में करंट जब ज्यादा हो जाता है, अगर दोनों डिस्क की फिजिकल डिजाइन एक जैसी है, कैपेसिटेंस की वैल्यू सेम है, तो आप पाते हैं कि नीचे की डिस्क में ज्यादा करंट से voltage ज्यादा आएगी। तो आप पाएँगे कि जो सबसे नीचे की डिस्क है conductor के बिल्कुल पास, उसका करंट अगर सबसे ज्यादा है तो उसकी voltage सबसे ज्यादा होगी और ऊपर की डिस्कों में voltage कम आएगी। तो हमारे जो डिस्क insulator हैं वो सबसे नीचे की voltage को विदस्टैंड के लिए बनाए गए हैं, उनकी voltage विदस्टैंड कैपेसिटी V3 है, लेकिन अगर उनका यूटिलाइजेशन कम voltage पे हो रहा है तो स्ट्रिंग की एफिशिएंसी जो यहाँ पीली हाईलाइट में दिखाई गई है वो कम हो जाती है। अगर इन कैपेसिटेंस की फिजिकल साइज अलग-अलग कर दी जाए और इनके कैपेसिटेंस के मान इस तरह से बना दिए जाए कि वो हायर लीकेज करंट के होने के बावजूद भी voltage अगर सेम विदस्टैंड करें तो हम string efficiency को इंप्रूव कर सकते हैं। अगर हम इन डिस्क के नंबर को देखें, वो जितने ज्यादा नंबर में होंगे voltage का डिफरेंस सबसे ऊपर और सबसे नीचे वाली में ज्यादा हो जाएगा, तो नंबर ऑफ डिस्क insulator हैं वो भी हमारी string efficiency को प्रभावित कर रहे हैं। और अगर ये क्रॉस आर्म्स हमने लगाई है उसकी अगर लंबाई ज्यादा कर लेते हैं तो ये जो शंट कैपेसिटेंस है उसकी लीकेज करंट कम हो जाएगा, तो हमारा जो voltage में इंबैलेंस है वो भी कम हो जाएगा। तो हम देख रहे हैं कि यहाँ जो तीन ऑप्शन है, साइज ऑफ insulator जो हमारी कैपेसिटेंस की वैल्यू को डिसाइड करेगा, number of disc in insulator जो सबसे ऊपर और सबसे नीचे वाले में करंट के डिफरेंस को डिनोट करेगा, और साइज ऑफ क्रॉस आर्म जो लीकेज करंट के मैग्नीट्यूड को डिसाइड करेगा, वो सब string efficiency को प्रभावित करते हैं। तो ये जो अनहाईलाइटेड डी ऑप्शन है वो राइट चॉइस हो गया है। यहाँ प्रश्न है कि एक suspension insulator की स्ट्रिंग्स में जो नॉन यूनिफॉर्म distribution होता है voltage का, ऊपर voltage कम है, नीचे के डिस्क के अक्रॉस voltage ज्यादा है, उसका प्रमुख कारण क्या है? तो हमने जाना, यहाँ ऑप्शन सी पढ़िए, ये जो टावर का सपोर्ट है और हमारे जो डिस्क insulator के बीच के ये जो मेटेलिक जॉइंट्स हैं इनके बीच में शंट कैपेसिटर्स बन जाते हैं। अगर ये कैपेसिटेंस सी मैग्नीट्यूड का है और ये केसी मैग्नीट्यूड का है तो हमारे मेन insulator का लीकेज करंट अगर वन यूनिट है तो ये के यूनिट हो जाएगा। यहाँ के का मान पॉइंट वन से पॉइंट टू के बीच में हो सकता है। ऐसी स्थिति में ये करंट वन प्लस के, अगर के पॉइंट टू है तो वन पॉइंट टू हो गया, तो हम पाएँगे कि अगर इसमें voltage वी यूनिट है तो ये वन पॉइंट टू वी हो जाएगी। और इसी तरह से यहाँ डबल voltage के साथ, इन दोनों का जोड़ के साथ जो voltage आई है वो इस शंट कैपेसिटर में लीकेज करंट पहले से भी ज्यादा करेगी, और वो जब ऐड होकर और ज्यादा हो गया है तो यहाँ voltage और ज्यादा आएगी। तो आप पाएँगे कि वो डिस्क insulator जो सबसे आखिरी में है, conductor के बिल्कुल साथ लगा हुआ है, उस पर voltage सबसे ज्यादा हो जाती है। तो हम समझ सकते हैं कि ये जो voltage का अनइक्वल distribution हो रहा है वो उन स्ट्रे कैपेसिटेंस के कारण है जो मेटेलिक जॉइंट जो डिस्क insulator के बीच में बन रहे हैं और टावर है उसके बीच में बन रहा है। हम इस शंट कैपेसिटर के लीकेज करंट को घटा सकते हैं अगर हम क्रॉस आर्म्स की लेंथ को बड़ा करते हैं, लेकिन क्रॉस आर्म्स की लेंथ बड़ा करने से न केवल राइट ऑफ वे ज्यादा चाहिएगा, हमें टावर की कॉस्ट और उसकी स्ट्रेंथ भी बढ़ानी पड़ेगी। तो आमतौर पे एक टिपिकल लिमिट से ज्यादा क्रॉस आर्म्स की डायमेंशंस को इंक्रीज नहीं किया जाता है और गार्ड रिंग से इन voltage को इक्वलाइज करने की कोशिश की जाती है ताकि हमारी string efficiencies ज्यादा रहे और हम या तो कम नंबर के insulator के साथ स्ट्रिंग्स को बना पाए या हमारे insulator की लाइफ को इंक्रीज कर सकें।
अगर हमारे इस transmission system में लाइन में जो AC सप्लाई है उसकी फ्रीक्वेंसी को 50 हर्ट्ज से 100 हर्ट्ज कर दिया जाए तो इस फ्रीक्वेंसी चेंज का string efficiency पर क्या असर पड़ेगा? तो अगर हमने फ्रीक्वेंसी दुगनी की है तो हमारा मेन डिस्क का कैपेसिटेंस और ये शंट कैपेसिटेंस दोनों के मान आधे हो जाएँगे और ये दोनों करंट जो शंट कैपेसिटर्स और मेन डिस्क के अक्रॉस जा रहे हैं उनके मैग्नीट्यूड ज्यादा हो जाएँगे, लेकिन इनकी प्रोपोर्शनलिटी सेम रहेगी, क्योंकि ये voltage का डिवीजन इन करंट की प्रोपोर्शनलिटी पे निर्भर कर रहा है और इनके प्रोपोर्शनल रेशियो सेम रहे हैं, तो हम पाएँगे कि string efficiency का मैग्नीट्यूड
transmission line की फ्रीक्वेंसी बदलने पर भी
बदलेगा नहीं, या सी हमारी राइट चॉइस हो गया है। कुछ numerical question से विषय को समझते हैं। आमतौर पर ऐसे न्यूमेरिकल्स में जो हमें suspension insulator की स्ट्रिंग्स दी हुई होती है उसमें दो या तीन insulator होते हैं। हमें कहा गया है कि एक तीन यूनिट की insulation स्ट्रिंग्स पे जो सबसे नीचे कैपेसिटर बनता है डिस्क insulator का, उसके अक्रॉस सबसे ज्यादा voltage 17.5 किलो वोल्ट है और अगर इस स्ट्रिंग की एफिशिएंसी 84.28% है तो इस स्ट्रिंग पे पूरी टोटल voltage हम कितनी लगा रहे हैं। तो हमें पता है कि string efficiency पूरी स्ट्रिंग पर अप्लाइड voltage और सबसे नीचे वाली डिस्क पर आई हुई voltage और नंबर ऑफ डिस्क के प्रोडक्ट के रेशो से डिनोट होती है। यहाँ सबसे नीचे वाली डिस्क पे 17.5 केवी voltage है, तीन डिस्क insulator है, string efficiency दी हुई है। अगर हम 0.8428 string efficiency को नंबर ऑफ डिस्क और सबसे नीचे वाली डिस्क के voltage से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये जो मल्टीप्लीकेशन है वो 44.25 किलो वोल्ट हमारा ऑप्शन बी राइट चॉइस हो गया है। टोटल स्ट्रिंग की voltage हो जाएगी। अगर सारी स्ट्रिंग पे 17.5 voltage आती तो हम पाते कि हम पूरी स्ट्रिंग पे 52.5 केवी voltage विथस्टैंड कर सकते थे, लेकिन क्योंकि अनइक्वल voltage शेयरिंग होती है तो ऐसी स्ट्रिंग जो 52.5 केवी voltage विथस्टैंड करने के लिए कैपेबल थी उस पे केवल 44.25 केवी voltage ही विथस्टैंड हो रही है। एक दो insulator डिस्क की suspension स्ट्रिंग में आइडेंटिकल कैपेसिटेंस है और ये 50 हर्ट्ज AC पे टोटल voltage V1 और V2 का सम 22 केवी विथस्टैंड करती है और इस मेटेलिक जॉइंट और टावर के बीच में भी कैपेसिटेंस हमारे मेन डिस्क insulator के बराबर मैग्नीट्यूड का है। तो इस डिस्क insulator स्ट्रिंग की एफिशिएंसी पता करनी है। तो हमने जाना कि अगर ये दोनों कैपेसिटेंस सेम मैग्नीट्यूड के हैं तो हमारे मेन डिस्क का करंट इस मेटेलिक पॉइंट पे जो V1 voltage है उससे अगर I1 है और ये स्मॉल I1 है, दोनों कैपेसिटेंस बराबर है तो दोनों करंट भी बराबर होंगे। माना ये दोनों करंट I है, तो ऐसी स्थिति में हमारा जो I2 इन दोनों करंट का सम 2I हो जाएगा और एक कैपेसिटेंस के कैपेसिटेंस रिएक्टेंस में जो voltage आती है वो करंट के प्रोपोर्शनल है। तो अगर ये voltage V2 है तो ये voltage आधे करंट पे आधी होगी, तो पहली स्ट्रिंग की voltage का डबल दूसरी स्ट्रिंग की जो conductor के पास है उस voltage के बराबर हो गया है। टोटल voltage को हम V2 की टर्म्स में 1.5 टाइम्स पढ़ सकते हैं और ये 22 केवी है, तो V2 की वैल्यू 14.667 वोल्ट आ गई है। और string efficiency टोटल स्ट्रिंग की voltage, नंबर ऑफ डिस्क और सबसे नीचे की जो डिस्क conductor के पास है उसकी voltage के प्रोडक्ट के रेशियो से अगर हम कैलकुलेट करते हैं तो यहाँ ऑप्शन बी 0.75 या 75% हमारी इस दो डिस्क insulator जिनका की शंट कैपेसिटेंस मेन कैपेसिटेंस के बराबर है, एफिशिएंसी हो गई है। दो आइडेंटिकल डिस्क की एक स्ट्रिंग बनाई गई है और टावर और मेटेलिक जॉइंट के बीच का जो शंट कैपेसिटर है वो मेन डिस्क के कैपेसिटेंस का वन एट्थ या 0.125 टाइम्स है। तो ऐसी स्थिति में अगर सबसे नीचे वाली डिस्क 17.5 केवी voltage विथस्टैंड करने की कैपेसिटी रखती है तो पूरी स्ट्रिंग की जो लाइन voltage है V1 और V2 का सम वो कितना होगा। तो अगर इस मेटेलिक जॉइंट के साथ इस मेन डिस्क के लीकेज करंट और शंट कैपेसिटर के लीकेज करंट के रेशियो को कैपेसिटेंस के प्रोपोर्शनल अगर हम देखें तो हम कह सकते हैं कि शंट कैपेसिटर का लीकेज करंट मेन डिस्क के लीकेज करंट का 0.125 वन बाई एट है। तो ये करंट दोनों का सम पहली डिस्क के करंट का और शंट कैपेसिटर के करंट का सम 1.125 I one हो गया है, क्योंकि डिस्क के अक्रॉस voltage उनके करंट के प्रोपोर्शनल है तो V2 V1 की 1.125 हो गई है और V2 की वैल्यू question में 17.5 केवी दी हुई है। इससे हम V1 की वैल्यू 17.5 में 1.125 की डिवीजन करके अलग से निकाल सकते हैं और दोनों का सम करके हम टोटल स्ट्रिंग की voltage यहाँ ऑप्शन बी 33.056 केवी ज्ञात कर सकते हैं। प्रश्न है कि conductor के चारों तरफ एक रिंग हम अरेंज करते हैं जैसे गार्ड रिंग बोलते हैं, उस गार्ड रिंग का पर्पस क्या है? तो गार्ड रिंग का इस्तेमाल हम सारे suspension डिस्क insulator के बीच में जो voltage का डिवीजन है उसे इक्वलाइज करने और string efficiency को इंप्रूव करने के लिए करते हैं। जब हम एक गार्ड रिंग लगाते हैं तो गार्ड रिंग का जो मेटेलिक conductor है वो इन डिस्क के बीच में जो मेटेलिक जॉइंट्स हैं उनके साथ कुछ कैपेसिटेंस की फॉर्मेशन करता है, और अगर इस गार्ड रिंग और मेटेलिक जॉइंट के बीच में बना हुआ ये जो कैपेसिटेंस है उसका करंट इसी मेटेलिक जॉइंट का टावर के साथ बने हुए शंट कैपेसिटेंस के लीकेज करंट के अगर बराबर हो जाए तो इन दोनों डिस्क का जो मेन करंट है लीकेज वो बराबर होने पे voltage इक्वलाइज हो सकती है। तो हम काफी हद तक voltage की इक्वलाइजेशन एक अच्छी डिजाइन की गार्ड रिंग से कर लेते हैं और इससे string efficiency बढ़ जाती है। तो हम समझ सकते हैं कि गार्ड रिंग की डिजाइन से हमारे डिस्क insulator की कैपेसिटेंस में कोई इंक्रीज या डिक्रीज नहीं होती। ए और बी ऑप्शन गलत हैं और ये सी ऑप्शन देखिएगा, गार्ड रिंग conductor और डिस्क के बीच की ये जो मेटल फिटिंग्स हैं suspension insulators के डिस्क की जो मेटल फिटिंग्स हैं उनके बीच में एडिशनल कैपेसिटेंस इंट्रोड्यूस करती है। overhead Line के insulator और परीक्षाओं की दृष्टि से एक महत्वपूर्ण फैक्ट है। हमें पूछा गया है कि puncture voltage और flash over voltage के रेशो का मान कितना होगा। तो जब हम किसी भी प्रकार का overhead insulator लगाते हैं, यहाँ उदाहरण में हमने pin insulator की बात की है, तो हमारा टावर जो pin के साथ अटैच्ड है और conductor, इसके बीच में ये insulation है। अब conductor और pin के बीच में एक लीकेज करंट का पाथ conductor के सरफेस के ऊपर बनता है। यहाँ हम पेटीकोट्स या शेड्स बनाकर वेट कंडीशंस में, रेनी सीजन में भी इस कंडीशंस को ड्राई रख के इस लीकेज पाथ की insulation या डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ मेंटेन रखते हैं। अगर conductor में किसी लाइटनिंग से या स्विचिंग ओवर voltage से voltage बहुत ज्यादा हो गई है, जो सामान्य वर्किंग voltage से तीन चार गुना है, तो ऐसी स्थिति में conductor के सरफेस के ऊपर एक करंट का पाथ बन जाता है और इस कंडीशन को हम flash over बोलते हैं। Flash over से जो ओवर voltage सर्ज है वो डेसिपेट हो जाता है और conductor अपनी नॉर्मल voltage कंडीशंस पे जब आ जाता है तो ये flash over बंद हो जाता है और हमारा insulation अपनी डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ मेंटेन कर लेता है। लेकिन इस प्रोसेस में जो सरफेस पे कंडक्टिव ट्रैक्स बनते हैं वो बाद में कभी flash over की कंडीशंस को कम voltage पे भी कर सकते हैं। तो insulation की कुछ डाइलेक्ट्रिक प्रॉपर्टीज कमजोर हो जाती है, लेकिन वो सेफ रहता है। लेकिन अगर ये ओवर voltage सामान्य वर्किंग voltage की बीस गुना तक हो जाए तो ऐसी स्थिति में ये जो डाइलेक्ट्रिक मटेरियल है insulator का, पोर्सलिन या जो भी, वो ब्रेक डाउन हो जाएगा और ऐसी स्थिति में insulator सदैव के लिए नष्ट हो जाएगा और एक कंटिन्यूअस अर्थ फॉल्ट यहाँ मेंटेन हो जाएगी और हमें insulator को रिप्लेस करना पड़ेगा। इसको हम puncture बोलते हैं और जिस voltage पे ये होता है उसे puncture voltage कहते हैं। Puncture voltage और flash over voltage के रेशो को हम सेफ्टी फैक्टर कहते हैं। आमतौर पे ये सेफ्टी फैक्टर एक से बहुत ज्यादा दस के आसपास होता है। तो जब भी ओवर voltage होती है flash over पहले होगा और अगर उस flash over से हाई voltage का सर्ज डेसिपेट हो जाएगा तो हमारे insulation में ब्रेकडाउन नहीं होगा और insulator सेफ दोबारा रीयूजेबल रह जाएगा। तो यहाँ option C puncture voltage flash over voltage से कई गुना ज्यादा होती है। राइट चॉइस हो गई है। आज के इस वीडियो लेसन में हमने overhead Line Insulator के अलग-अलग टाइप्स, string efficiency से रिलेटेड कुछ मल्टीपल चॉइस एग्जाम important questions किए हैं। ShreeDevi Classes यूट्यूब चैनल की दूसरी वीडियो की मदद से आप अपनी विषय समझ को और अच्छा इंप्रूव कर सकते हैं। आप परीक्षाओं में कामयाब बने। Have nice time. फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक आप इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जो नोट्स की लिंक है उसे डाउनलोड करें और अपनी स्टडी को जारी रखें। Thank you very much.